स्वागत है दोस्तों आपके अपने channel SG Food World में। मैं लौटी हूँ एक यमी रेसिपी के साथ जिसका नाम है Apple Milkshake. जिसको भी apple नहीं पसंद है वो ये रेसिपी तो ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि इससे आपको apple के बेनिफिट्स तो मिलेंगे ही, साथ के साथ टेस्ट भी आपका बरकरार रहेगा। इस रेसिपी की शुरुआत करने से पहले आइए दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। मैं आपको और इंतज़ार नहीं कराऊंगी, तो चलिए शुरू करते हैं। Ingredients रेडी कर लेते हैं। 300 ml मिल्क जो कि बॉइल्ड है और ठंडा है, एक apple जिसको छीलना है और कट कर लेना है। कटिंग में एक्यूरेसी नहीं चाहिए क्योंकि इसको ग्राइंड करना है हमें। दो टीस्पून शुगर। शुगर की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसमें मैं ऐड करूँगी दो टीस्पून Rose Syrup. तो ये Rose Syrup इस Apple Milkshake को डबल टेस्टी बना देगा। कुछ कटे हुए Dry fruits, एक टीस्पून Cherry garnish के लिए। अब एक मिक्सी जार लेंगे और उसमें जो apple हमने कट करके रखे हैं वो ऐड कर देंगे। चीनी ऐड कर देंगे, थोड़ा सा दूध डालेंगे इसमें। ध्यान रखिए सारा दूध ऐड नहीं करना एक बारी में। अब इसे ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के बाद इसमें जो बाकी बचा हुआ दूध है वो ऐड कर देंगे। साथ ही ऐड करेंगे Rose Syrup. अब फिर से एक बार इसको ग्राइंड करेंगे अच्छे से ताकि सारे Ingredients मिक्स हो जाएं। रेडी है ये। अब एक ग्लास लेंगे जिसमें आपको ये सर्व करना है और उसे अपने मनचाहे ढंग से डेकोरेट करें। अब पोर करें रेडी मिल्क शेक। आपको अगर ये चिल्ड मिल्क शेक पसंद है तो आप इसमें आइस क्यूब्स भी ऐड कर सकते हैं। garnish के लिए ऊपर से ऐड करेंगे dry fruits and cherry. Ready है yummy yet healthy milk shake. ज़रूर बनाइएगा और शेयर कीजिएगा मेरे साथ अपने सजेशंस एंड कमेंट्स। मिलूंगी ऐसी ही और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, take care and don't forget to like, share and subscribe.